Hello friends, welcome to my channel. अगर आपने इसके वीडियो पिछले नहीं देखे हैं तो पहले देख लीजिएगा ताकि स्टोरी आपको अच्छे से समझ में आ जाए। आज एपिसोड 45 का एक्सप्लेन होगा। लेट्स स्टार्ट. और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत में हमें तू दिखाया जाता है जो कि बैठा हुआ होता है और बोल रहा होता है कि हाउ हाउ मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सका। तभी वहाँ पर एक कबूतर आ जाता है और उसमें मैसेज लिखा हुआ होता है कि यंगनान ने यिंगची को बचा लिया है। ये पढ़ने के बाद वो मुखिया को बताने के लिए जाता है, लेकिन वहाँ मास्टर चैंग आ जाते हैं और वो उसको पूछते हैं कि सच में वो पत्थर अब नहीं रहा? तो वो बोलता है हाँ नहीं रहा। तू बोलता है लेकिन अभी अभी मुझे एक मैसेज मिला है जिसमें ना यंगनान ने यिंगची को ज़िंदा कर दिया है। ये सुनने के बाद मास्टर चेंग बोलते हैं तो वो लोग झूठ बोल रहे थे, बिना पत्थर वो किसी को ज़िंदा कर ही नहीं सकते हैं। तो ये लोग मिलकर एक प्लान बना लेते हैं और तुम यिंगची को लेकर आ जाना जंगल में, हम उसे किडनैप कर लेंगे और यंगनान उसे बचाने आएगी और हम उससे वो पत्थर ले लेंगे। तू भी उसकी बातों में आकर हाँ बोल देता है। तो मास्टर चेंग जो होते हैं वो बोलते हैं कि मैं भी एक चीज़ लेने के लिए जा रहा हूँ, तो हमारी मुलाकात अब जंगल में होगी। अगले सीन में हमें चिलियान दिखाई जाती है जो मुंह बुफान से बोलती है कि चिंगनान को वापस कर दो। वो बोलता है कि नहीं, तुम लोग सब गलत कर रहे हो। तो वो उसे कुछ दिन का वक्त देकर वहाँ से चली जाती है। आगे हमें दिखाते हैं कि मास्टर चेंग जो होते हैं वो चिलियान की मदद कर रहे होते हैं, तो वो उसे और बहलाते हैं, फुसलाते हैं और वो तितलियाँ वहाँ से निकलवा लेते हैं और वो ले लेते हैं और उसको भी धक्का मार के वो वहाँ से चले जाते हैं। अब हमें दिखाया जाता है कि चिलियान बोलती है कि ये तुमने अच्छा नहीं किया, ठीक नहीं होगा ये सब। तभी सुनहरा कीड़ा भी वहाँ पे होता है और वो उड़कर वहाँ से चला जाता है ये सब सुनने के बाद। अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि बाई गुई और यंगनान जो होते हैं वो जा रहे होते हैं रास्ते से, लेकिन यंगनान बहुत धीरे धीरे चल रही होती है। तो बाईगुई बोलता है कि तुम इतना धीमे धीमे क्यों चल रही हो? वो कहता है क्या बात है, और वो उसका रोब हटा देता है सर पे से और बोलता है ये क्या हुआ तुम्हें? वो बोलता है कि ये तुम्हारे बाल सफ़ेद कैसे हो गए, तुमने क्या किया यिंगची को बचाने के लिए? तो वो बोलती है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में से कुछ दिन, थोड़ी ज़िंदगी उसको दे दी। ये सुनने के बाद बाईगुई बोलता है कि तुम कितनी बेवकूफ़। वो उसको बोलता है कि तुमने अपनी ज़िंदगी उसको दे दी और उसे तुमने कुछ बताया भी नहीं, ये बहुत गलत बात है, उसे तुम्हें बता देना चाहिए। तो वो मना कर देती है और कहती है नहीं, कुछ टाइम के बाद मैं जब बूढ़ी हो जाऊंगी तो वो तो मुझे पहचानेगा भी नहीं, मैं नहीं चाहती कि वो अपनी ज़िंदगी में मुझे याद रखे। तो और वो बोलती है कि मुझे लगा नहीं था इतनी जल्दी मेरे बाल सफ़ेद हो जाएंगे। तो वो बोलता है कि तुम हमेशा खूबसूरत लगती हो। इसके बाद सुनहरा कीड़ा वहाँ पर आ जाता है और बोलता है कि यंगनान तुम बूढ़ी कैसे हो गई?
फिर बोलता है कि अरे नहीं नहीं, तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो। उसके बाद बाईगुई बोलता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने तो तुम्हें वहाँ नज़र रखने के लिए भेजा था ना। तो वो बोलता है कि तुम्हारी बीवी बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। उसने कई लोगों को मार दिया है और वो शैनशू की मुखिया बनकर बैठी हुई है। यंगनान बोलती है, क्या तो तुमने सच में शादी कर ही ली आखिरकार? वो बोलता है हाँ। तो वो बोलती है, वो सुनहरा कीड़ा बोलता है कि वो तो तुम्हारे प्यार में पागल है और सबको बस मारे ही जा रही है। तो वो कहता है, अब मुझे उसे रोकना पड़ेगा। यंगनान बोलती है कि हमें सुशांत जाना चाहिए। तो सुनहरा कीड़ा बोलता है कि मैं भी चलूँगा। वो लोग उसे मना कर देते हैं और उसे नज़र रखने के लिए बोल, वो बोलता है कि तुम हमेशा मुझे ही क्यों नहीं लेके जाती अपने साथ? इसे तो बड़ा ले जा रही हो। तो वो बोलती है कि देखो सुनहरा कीड़ा। तुम जाकर मास्टर चेंग पे नज़र रखना, वरना वो पागल हो जाएगा अगर उसे पता चल गया तो। तो सुनहरा कीड़ा वहाँ से चला जाता है और ये दोनों निकलते हैं सुशांत जाने के यंगनान और बाईगुई सुशांत पहुँच जाते हैं, लेकिन वहाँ पर उनको जाने नहीं दिया जाता। तो बाईगुई अपनी ताकत से उन लोगों को वहीं पे ख़त्म कर देता है और जाकर दरवाज़ा खोलने की कोशिश करता है, लेकिन वो खोल नहीं पाता क्योंकि उसने मंत्र बदल दिया होता है। तभी वहाँ पर मास्टर चिंगनान आ जाती है और उन लोगों को सारी बातें बता देती है और अपने साथ चलने के लिए बोलती है। सीन यहीं पर कट हो जाता है और हमें यिंगची को दिखाया जाता है जो की होश में आ चुका होता है और वो बाहर आकर यंगनान को ढूंढ रहा होता है। शुकाई बोलता है कि यंगनान तो यहाँ से चली गई है आपको बचाने के बाद में। वो कहता है, मैं ज़िंदा कैसे हो गया? तो वो बोलता है कि उन्होंने ही आपको ज़िंदा कराया, आप उनसे पूछ लेना। तभी वहाँ पे तू आ जाता है और वो बोलता है अपने साथ चलने के लिए। तो यिंगची बोलता है, नहीं, मैं यंगनान को पहले ढूंढूंगा। तो वो कहता है, चलो ठीक है, मैं भी चलता हूँ तुम्हारे साथ। और दोनों वहाँ से निकलते हैं। होता है यिंगची को लेकर जंगल में पहुँच जाता है और वहाँ पहुँचने के बाद वो धोखे उसके ऊपर जादू कर देता है, जिसकी वजह से वो हिल भी पा नहीं रहा होता है। वहाँ पर मास्टर चेंग आ जाते हैं और बोलते हैं कि अच्छा वो आप तुम तुम पकड़े गए तो अब तुम्हारी वजह से यंगनान यहाँ आएगी और वो पत्थर मुझे दे देगी। तो वो बोलने की कोशिश करता है, लेकिन वो कुछ भी नहीं बोल पाता है। अगले सीन में सारे लोग मिलकर बात कर रहे होते हैं। तो बाईगुई बोलता है कि अब हमें मास्टर को जगा लेना चाहिए। तो सब बोलते हैं उनकी सील तोड़ना बहुत मुश्किल है। तो बाईगुई बोलता है मेरे पास एक ताकत है जिससे वो जल्दी टूट जाएगी और उनको कुछ होगा भी नहीं। तभी वहाँ पर सुनहरा कीड़ा आ जाता है और वो बताता है कि यिंगची को मास्टर चेंग ने किडनैप कर लिया है। ये सुनने के बाद सब लोग सोच में पड़ जाते हैं, अब हमें क्या करना चाहिए। तो पीछे से यंगनान वहाँ पर आ जाती है। यंगनान को इस तरह देखकर सब बोलते हैं ये क्या हुआ यंगनान? तो वो बोलती है कि इस बारे में बाद में बताऊंगी, लेकिन मेरे पास अभी एक तरीका है। तो वो लोग पूछते हैं कि क्या? तो वो बोलती है कि मैं यहाँ से नहीं हूँ, मैं अलग दुनिया से आई हूँ। तो जो पत्थर नष्ट हुआ था वो मेरे साथ ही आया था, लेकिन अभी का जो पत्थर है वो अभी भी यहीं पर मौजूद है। तो वो बोलते हैं कि ये कैसे हो सकता है? तो वो बताती है कि गुफा के अंदर मास्टर जिस सील में बंद है उसी के अंदर वो पत्थर है और हमें उसे किसी तरह भी अच्छी तरीके से निकालना पड़ेगा। तो सब बोलते हैं कि यिंगची को भी तो बचाना पड़ेगा। तो यंगनान बोलती है कि वहाँ सिर्फ मुझे जाना है, तो इसलिए आप लोग फ़िक्र मत करें, मैं बचा लूँगी यिंगची को। आप लोगों को मैं जो बोल रही हूँ वो करो और मैं जो आइडिया बता रही हूँ उस पर अमल करना।
वो उन लोगों को समझाती है और वहाँ से सीन यहीं पर कट हो जाता है। अगले सीन में हमें मास्टर चैंग को दिखाया जाता है, जो बोल रहा होता है कि यंगनान अभी तक क्यों नहीं आई है। वहाँ पर पीछे चिलियान के लोग भी होते हैं और वो लोग इंतज़ार कर रहे होते हैं ताकि वो पत्थर आए तो वो लोग उसे चुरा लें और इस तब इसको मारें। जी बोलता है कि तू मुझे यकीन नहीं हो रहा कि तुमने भी इसका साथ दिया। तो मास्टर चैंग बोलता है कि अब बहुत देर हो गई है, मुझे लगता है तुम अपनी जान खुद ही ले लो तो ठीक है। और वो जादू कर देता है और यिंगची जो होता है वो अपने गले को खुद ही दबाने लग जाता है। तभी वहाँ पर यंगनान आ जाती है और उसे देखकर यिंगची बहुत खुश हो जाता है। मास्टर चैंग उसको बोलता है कि वो पत्थर मुझे चाहिए, तो वो कहती है कि पत्थर नहीं है। वो मना कर रही होती है तो वो यिंगची से ही यंगनान पे हमला कर देता है। यंगनान जो होती है उस घंटी को तोड़ देती है जिससे वो जादू हो रहा होता है। अब यिंगची का जादू टूट जाता है और दोनों मिलकर बोलते हैं कि वो पत्थर नहीं है। यिंगची बोलता है कि वो पत्थर तो मैंने खुद अपने हाथ से ख़त्म करा था। मास्टर चैंग बोलता है कि अगर तुमने मुझे वो पत्थर नहीं दिया तो तुम्हारे हावली वाले लोगों को सबको ख़त्म कर दूंगा, मैंने यहाँ पर बारूद लगा के रखा है। तो तू बोलता है कि ये गलत बात है, तो हमारी ये डील नहीं हुई थी हम, तो वो कहाँ से आएगा। तो मास्टर चैंग बोलता है कि ऐसा हो ही नहीं सकता, तो तुम जिंदा कैसे हो गए, बताओ यंगनान ये जिंदा कैसे हुआ। तो यंगनान अपना रोब हटाती है और बोलती है कि देखो, तो उसके सारे बाल सफ़ेद होते हैं। यिंगची ये देखकर बहुत इमोशनल हो जाता है। मास्टर चैंग उसको पूछता है तो वो बताती है कि मैंने किसी और तरीके से इस, इसको ज़िंदा किया है, मैंने इसके एक एक दिन के लिए दस दस साल का वक्त दिया है। ये सुनने के बाद यिंगची इमोशनल हो जाता है और उसे गले लगा लेता है।
वो बोलता है, बेवकूफ़ लड़की, ये क्या कर दिया तुमने।
मास्टर चैंग फिर भी नहीं मान रहा होता है और इन दोनों पे हमला कर देता है। और
यिंगची बोलता है कि अब तुम इसको तकलीफ़ नहीं पहुंचा सकते हो और अब मैं इसे इसे कोई भी तकलीफ़ नहीं होने दूंगा। यंगनान अपना खून तलवार पे से गिराती है और वो पत्थर वहाँ से निकलने की पूरी ताकत लगाता है। सारे लोग मिलकर उसको वहाँ से निकालने के लिए जोर लगा रहे होते हैं ताकि मास्टर को भी कुछ ना हो, और वो पत्थर अचानक से उसमें से निकलता है और फ़ौरन वहाँ बाहर चला जाता है। अब जो मास्टर चैंग होते हैं उनके हाथ में वो पत्थर होता है, वो दरवाज़ा खोल देते हैं तो उन और बोलते हैं कि मैं अब आ रहा हूँ जिंग जिंग, मैं तुम्हें बचा लूँगा। ये कहकर वो उसके अंदर जाने लगते हैं तो तू बोलता है कि नहीं, मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा, उसकी अग्नि वापस करो। तो वो अग्नि के साथ वो सारी तितलियाँ भी वहीं पे फेंक देता है। अग्नि जाती है और जितने हावली वाले लोग होते हैं उन्हीं के ऊपर गिरती है। तू बचाने के लिए जाता है लेकिन बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है और सारे हावली वाले मर जाते हैं। तू भी वहाँ बैठा बैठा रोने लग जाता है। अब आगे हमें दिखाते हैं मास्टर चेंग जो होते हैं वो वहाँ पर पहुँच जाते हैं और बोलते हैं कि ये तो मैं वापस अपने भविष्य में आ गया, अब मैं अपनी जिंग जिंग को बचा लूँगा। लेकिन तभी एंट्री होती है हमारे सुनहरे कीड़े की और यही होता है हमारा एपिसोड ख़त्म। तो फ्रेंड्स, अब इस सीरीज़ के सिर्फ तीन एपिसोड बचे हैं। अगर आपको पसंद आता है तो मेरे चैनल को subscribe kijiye और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Bye bye.